संतवाणी में आज बिहार के दरिया साहब का एक पद लेने जा रहे हैं। दरिया साहब का जन्म 1674 ईस्वी में हुआ और 1780 ईस्वी तक बिहार की धरती पर दरिया साहब अपना गीत गाते रहे। कहते हैं दरिया साहब, साधो सुन लीजिए एक बात, साह सोई जो पूरा तौले आ रहे मगन मन माता। कहते सुनो साधको, एक महत्वपूर्ण बात कहने जा रहा हूँ। क्या महत्वपूर्ण बात कह रहे हैं? साह सोई जो पूरा तौले आ रहे मगन मन माता। साधक की तुलना साहू से कर रहे हैं, सेठ से कर रहे हैं, दुकानदार से कर रहे हैं, बनिया से कर रहे हैं। कहते हैं कि वही बनिया अच्छा बनिया है, सफल बनिया है, जो पूरा तौलता है और नाप तौल में कोई गड़बड़ी नहीं करता, डंडी नहीं मारता। ऐसी अगर तुम साधना कर रहे हो तो पूरी ईमानदारी से साधना करो। ईमानदारी से कोई काम करने में एक बात होती है कि तुम मगन रहते हो, मस्त रहते हो, कोई चिंता तुम्हें नहीं सताती है। नहीं तो किसी को ठगोगे, किसी के साथ बेईमानी करोगे तो मन में एक मलाल रहता है, मन में एक कचोट रहती है कि हमने बेईमानी तो की, हमने ठगी तो की। तो उसी तरह से जो साधना करनी है तो डंडी मत मारो, बेईमानी मत करो, पूरी ईमानदारी के साथ साधना करो। साह सोई जो पूरा तोले और रहे मगन मन माता। अगर तुम पूरी पूरा प्रयास करते हो, पूरी निष्ठा से साधना करते हो, तो एक मस्ती छाई रहती है कि जो भी हमारे गुरु ने कहा है, जो भी हमारे गाइड ने कहा है, जो भी करनी है, हमने अपनी पूरी ईमानदारी से किया, अपना कर्म हमने पूरा कर दिया। फल तो परमात्मा पर निर्भर करता है, वो फल देने वाला फल देगा, उचित ही देगा। लेकिन अगर तुम खुद ही ईमानदारी से काम नहीं करते हो, ईमानदारी से साधना नहीं करते हो, गुरु के बताए हुए जो टास्क है, जो होमवर्क है, अगर उसको तुम पूरा नहीं करते हो तो मन में ही तुम्हें अप्रसन्नता रहेगी, मेरे गुरु ने जो कहा था करने को वो मैंने ईमानदारी से किया नहीं। जिसके लिए रज्जब साहब कहते हैं, राम रंगीले के रंग राती। मैं जो हमारा राम है, जो हमारा गोविंद है, बड़ा रंगीला है और मैं उसके प्रेम में हूँ, उसके प्रेम में मैं रत रहता हूँ, प्रेम में मगन रहता हूँ। अब परम पुरुष संग प्राण हमारो मगन गलित मदमाती, कहते हैं, और उसी के साथ मेरा प्राण हिलता है, उसी के पास, उसी के याद में मैं जीता हूँ और इस तरह मैं मगन रहता हूँ, मस्त रहता हूँ। कहते हैं दरिया साहब, उन्मुनि की दंडी कीजिए। कैसी है नाप तोल कैसे करना है? तो तराजू से तौलते हैं, तुम सब जानते हो। तो तराजू में क्या होता है कि डंडी होती है और फिर उससे रस्सी लटकती है और दो पलड़े होते हैं, एक पलड़े पर बटखरा होता है, वजन रखा जाता है और दूसरे पलड़े पर राशि रखी जाती है जिसको तौलना है। तो क्या कहते हैं कि उन्मनी की डंडी कीजिए। ये जो डंडी है तराजू का, वो किसको करना है? निराकार को। जहाँ जा कर के तुम उन्मन हो जाते हो, मन के पार जाना है। तो मन के पार की जो अवस्था है, जो निराकार है, उसको कह रहे हैं कि ये दंडी है। तो उन्मन अवस्था को दंडी कर लेना है। ये साधना की रीत है, जिसके लिए वाजिद साहब कहते हैं, प्यू बसया परदेश की जोगन मैं भाई। मेरा जो जोगी है, मेरा जो प्रियतम है, वो कहाँ पर है? वो परदेश में है। परदेश क्या है? ये जो संसार है जिससे हम परिचित हैं, जो हमारा शरीर है, जो आसपास का परिवेश है, इससे परिचित है, ये तो हमारा देश है। और परदेश का कहाँ है? जो निराकार है हमारे लिए वो परदेश है। बाद में जानोगे कि बात उलट जाती है, वही असली देश है, लेकिन अभी तक चूँकि हम जहाँ रहते हैं उसी को अपना देश मानते हैं, तो लेकिन जो प्रियतम है वो कहाँ रहता है? वो निराकार में रहता है, वो परदेश में रहता है। प्यू बसिया परदेश की जोगन मैं भई, और वो अपने जोगी को, अपने प्रियतम को खोजते खोजते मैं जोगन हो गई उसकी, प्रियतमा हो गई उसकी, और उन्मन मुद्रा धार फकीरी मैं लई, और इस तरह मैं उन्मन हो करके मन के पार जा करके अब मैं फ़कीर हो गया। फ़कीरी अवस्था हमने धारण कर लिया है और अपने प्रियतम के प्रेम में मैं दीवानी हो गई हूँ। कहते हैं दरिया साहब, उन्मनी की दंडी कीजिए और त्रिवेणी की तानी। और त्रिवेणी क्या है? ये जो ईड़ा पिंगला, जो बायां स्वर चल रहा है, जो दायां स्वर चल रहा है और बीच में सुषुम्ना है, तो इन तीनों का वो जो डोरी है जिसमें पलड़ा रखा रहता है, कहते हैं उसको जो है त्रिवेणी की ताने, उसको डोरी बना लो, अर्थात सांसों पर ध्यान दो, सांसों के प्रति जागो, कोई भी साधना करो, जब तक सांस गहरी ना हो, जब तक सांस के प्रति जागते नहीं हो, तब तक याद रखना कि साधना की गहराई नहीं आ सकती। कहते हैं दरिया साहब, एक मन पांच सेर तौलन लागा ज्ञान की रास लदानी। बड़ी प्यारी उपमा दे रहे हैं कि कितना वजन देना है, कितना वजन तौलना है। एक मन पाँच सेर, अर्थात मन को तौलना है और पांच जो इंद्रियां हैं उनको तौलना है, क्योंकि इंद्रियों के प्रति जागना, ये इंद्रियां तुम्हें बाहर बाहर ले जाती हैं, इन्हीं इंद्रियों को मोड़ देना है, जिसको पतंजलि प्रत्याहार कहते हैं।
और मन को तौलना है, मन के प्रति जागना है और ज्ञान की राशि लदानी। और दूसरे पर पर क्या चीज़ को लादते हो, क्या चीज़ का वजन करना है? ज्ञान का, आत्मज्ञान का। उसको, उस आत्मज्ञान की राशि को तौलना है, जिसके लिए राजस्थान के दरिया साहब कहते हैं, तज विकार आकार तज। अब समझा रहे हैं, बिहार के दरिया साहब जो कह रहे हैं उस बात को राजस्थान के दरिया साहब बड़े प्यारे अंदाज में समझा रहे हैं। क्या कह रहे हैं? तज विकार। सबसे पहले विकार जो बाहर है, काम है, क्रोध है, लोभ है, मोह है, ईर्ष्या, द्वेष है, इसका त्याग करो। और फिर यही मत रुको, आकार तज। अब शरीर बोध से, देह बोध से भी मुक्त हो जाओ कि मैं देह हूँ और निराकार को ध्याय। अब भीतर जो शून्यता है, जो निराकार है, जो एम्प्टीनेस है, जो अंतराकाश है, अब वहाँ पहुँच जाओ और निराकार के प्रति जागो, जिसको हम सब ध्यान के रूप में जानते हैं। और फिर यहाँ भी नहीं रुक जाना है, ध्यान पर भी नहीं रुकना है, और निराकार में बैठकर और निराधार लौ लाए। और उस निराकार में वहाँ पर जा कर के जो नाद की गूंज हो रही है, जो निराधार है, उस नाद को सुनो और उसको सुनते सुनते विलीन हो जाओ, उसी में समाधि लग जाए। तो उस ओर इशारा कर रहे हैं। कहते हैं बिहार के दरिया साहब कि गगन मंडल बिच रचो चौतरा। जैसे गांव में जाओगे, पुराने ज़माने की बात है कि हाट, अभी भी गांव में हाट लगता है, मेला लगता है, तो हाट में बैठ कर के हर बनिया का एक एक चबूतरा होता है। जो जब हाट लगता है सप्ताह में एक दिन या दो दिन, तो बनिया उस चबूतरे पर बैठता है। तो उसी उपमा को दे रहे हैं कि वो चबूतरा जहाँ पर के बैठ करके ये ज्ञान का जो सौदा बेचना है वो कहाँ है? गगन मंडल बीच रचो चबूतरा। वह जो भीतर अंतराकाश है वहाँ पर वो चबूतरा बना है जहाँ पर के बैठ करके ये ज्ञान का सौदा करना है। तो इसको मलूक दास कहते हैं, शून्य महल में महल हमारा। वो जो शून्य है, शून्याकाश है, कहते हैं वहाँ हमारा घर है। और निर्गुण सेज बिछाई, और वहाँ पर जो सेज है वो निराकार की सेज है। आ चेला गुरु दो शयन करत है बड़ी असायस पाई। और वहाँ पर जो शिष्य है और जो गुरु है वो दोनों निराकार की सेज पर हैं। और गुरु कौन है? यहाँ गोविंद खुद गुरु है, वो भी उसी निराकार की सेज पर विद्यमान है और साधक भी वहाँ पर विद्यमान है, शिष्य भी विराजमान है। तो चेला गुरु दो शयन करत है बड़ी असायस पाई। जब वहाँ उस निराकार की सेज पर पहुँचते हो तो बड़ा आराम है, बड़ा सुकून है, बड़ी शांति है।
कहते हैं दरिया साहब कि गगन मंडल बिच रचो चौतरा और भंवर गुफा की घाटे, और इस तरह भंवर गुफा के घाट पर पहुंच जाते हो। ये चौदह घाट सहज जो योग है उसमें चौदह घाट बताए गए हैं। तो कहते हैं कि वहाँ पर भंवर घाट है, तो भंवर घाट पर बैठ करके ये ये जो सौदा बेचना है, बेच वो बेचना है। वास्तव में ये चौदह जो घाट की बात कर रहे हैं, चौदह तल की बात कर रहे हैं साधना की। तो जैसे शुरू में पांच चक्र हैं, मूलाधार चक्र से लेके विशुद्ध चक्र तक, ये पांच घाट तो ये हो गए। छठे घाट का नाम संतों ने सहस्त्रदल कमल दिया है। सातवें घाट का नाम त्रिकुटी दिया है, जहाँ पर ओंकार श्रवण होता है। आठवें घाट का नाम दिया है दशम द्वार, ये जो त्रिनेत्र है, शिवनेत्र है, आज्ञा चक्र है, उसकी बात। फिर नौवें घाट का नाम दिया है शून्य घाट, यही भंवर गुफा घाट है, यहीं पर जाकर के ध्यान लगता है उस निराकार के प्रति जब जागते हो। फिर दसवां घाट महाशून्य है, जिसको संतों ने सच घाट भी कहा है, जहाँ जाकर समाधि लगती है। और ग्यारहवां घाट सत्यलोक है, जहाँ पर जाकर अद्वैत घटित होता है कि हम आत्मा हमारी परमात्मा का अंश है, परमात्मा का अंतरंग विस्तार है। फिर बारहवां घाट का नाम अलख लोक है, जहाँ जाकर के कैवल्य घटित होता है, अहम ब्रह्मास्मि। तेरहवां घाट अगम लोक है, जहाँ पर जाकर निर्वाण घटित होता है कि एक ही अखंड सत्ता परमानंद सत्ता है, ये अगम लोक में जाकर के घटित होता है। और चौदहवां घाट तो अकह लोक है, सहज लोक है, जिसको Oshodhara में सहज सुमिरन में तुम जानते हो। और इसके आगे सहज सुमिरन से चरायवेती तक संतों ने इसको अकह कहा है कि उसके बारे में कहना नहीं है, वो बहुत ही गुप्त बात है साधना की दृष्टि से। तो कहते हैं ये जो भंवर गुफा है, जो कि नौवां घाट है, वहाँ पर बैठना है और वहाँ पर बैठ कर के सौदा करना है, जिसके लिए चरणदास कहते हैं सहस्रार मह भंवर गुफा है। ये जो भंवर गुफा है, ये जो नौवां घाट है, ये कहाँ स्थित है? ये सहस्रार पर स्थित है। आप भंवरा गूंज करे, वहाँ पर अनाहत नाद की गुंजार हो रही है। कहते हैं दरिया साहब, अजपा जाप जहाँ है दूल्हा और बिक्री लाओ वही हाटे। और वहाँ जा कर के भंवर गुफा के घाट में जा कर के अजपा का जाप करना है, अर्थात कि निरंतर नाद की गूंज हो रही है, सांस चल रही है, और उस वहाँ पर जा कर के बिकरो लाओ वही हाटे, उस भंवर की गुफा में अर्थात नाद श्रवण करते हुए अपने ये सौदा करना है, ज्ञान का सौदा करना है, जिसके लिए जगजीवन साहब कहते हैं, मंदिर रहे कहूँ नहीं जावे। कहीं भाग दौड़ करने की ज़रूरत नहीं, तीर्थ व्रत करने की ज़रूरत नहीं, पूजा पाठ करने की ज़रूरत नहीं, अपने घट में निवास करो और अजपा जपय अधारा, और इस तरह अजपा की साधना करो। अजपा क्या है? नाद, निराकार और गहरी सांस, ये तीनों की साधना को जब एकजुट करते हो तो उसको कहते हैं अजपा। और गगन मंडल मणि बरे देख छवि, फिर अंतर आकाश को देखो जहाँ दिव्य आलोक छाया हुआ है, आज सो है सब ते न्यारा, जो बहुत ही सुंदर है, उसका दर्शन करना है। कहते हैं बिहार के दरिया साहब, आँख मूद आन्हर जनी होए होए, आ चोर माल ले जाहे। हाट में शाम हो जाती है तो अंधेरा छाने लगता है, तो कहते हैं कि वहाँ पर तुम अब थोड़ा चौकन्ना हो जाओ, क्योंकि वहाँ पर आँख, वहाँ पर चोर माल ले जाए। ये चोर क्या है? ये पांच चोर है, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद। ये पांच चोर कब तुम्हारा माल चुरा ले जाए, जो तुम ज्ञान अर्जित कर रहे हो वो क्षण भर में चोरी चला जाएगा। तो वही कह रहे हैं कि थोड़ा सा अब चैतन्य रहो, जागरूक रहो, साक्षी रहो। यहाँ साक्षी होने की बात करें, आ चकमक झार दीपक तहाँ ले सो, वहाँ दिव्य आलोक को का दीपक जला लो, ताकि वहाँ पर अब दिखाई पड़ने लगे कि ये चोर कौन कौन है, चोर ले नहीं जाए। काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद के प्रति जागरूक रहो और चैतन्य रहो मन माही, अब साक्षी हो जाओ, क्योंकि साक्षी का साधना में महत्व है और आत्मस्मरण के साथ जीना ही साक्षी है। जिसके लिए बिहार के दरिया साहब अन्यत्र कहते हैं, झरत झरी तहाँ झमको नूर, कहते हैं वहाँ नूर जगमग कर रहा है, और चित चकमक गही बाजे तूर, और वहाँ वहाँ पर उजाला फैला हुआ है और अनाहत नाद का बाजा बज रहा है। कहते हैं दरिया साहब, सौदा सुलूफ करहूँ बहु भांति, अब वहाँ बैठ करके वहाँ ज्ञान का सौदा करो और जाते जाहु न डंडा, लेकिन एक बात याद रखना कि डंडा मत मार देना, जरा ईमानदारी से सौदा करना। और कहते हैं, कहे दरिया सोई बुध बनिया, कभी न करे पखंडा। कहते हैं कि वही होशियार बनिया है जो कभी पाखंड नहीं करे, प्रामाणिक रह करके वो साधना करे, प्रामाणिक रह करके ज्ञान अर्जित करे और प्रामाणिक रह करके उस ज्ञान को बांटे। ये बात बड़ी महत्वपूर्ण है। अध्यात्म में प्रामाणिकता का बड़ा मूल्य है। पिछले पतंजलि भी पांच यम की जो व्यवहार हम करते हैं लोगों से, उसको यम कहा उन्होंने। तो पांच यम की बात कही, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, चौर्य और ब्रह्मचर्य। तो ये सत्य जो है ये प्रामाणिकता है। तो हमको साधना में भी और साधना के बाद जब तुम संत होगे तो उसमें जब ज्ञान तुम देते हो उसमें भी एक प्रामाणिकता होना चा-, होनी चाहिए। तो हम संत वाणी को यहीं विराम।
नॉलेज।